Hello everyone and welcome back to my channel Learner's Hub. तो अब गाइस आज जो हम लोग novel डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है The Painter of Signs, जिसे कि एक Indian writer R.K. Narayan ji के द्वारा इसे लिखा गया है और फिर ईयर 1976 में जाकर इसे एक इशू ऑफ मैगजीन जिसका नाम the Illustrated Weekly of India था, तो उसमें इसे पहली बार एक सीरियल के फॉर्म में पब्लिश किया गया। तो अब देखिए novel actually rationality versus spirituality या फिर कह ले ट्रेडिशन वर्सेस मॉडर्निटी के थीम से मेनली डील करता है। और इसके अलावा इस पूरे novel को इसे मालगुड़ी नाम के एक काल्पनिक नगर में या फिक्शनल टाउन में इसे सेट किया गया है। तो देखिए इस कंप्लीट novel को इसे चार अलग-अलग हिस्सों में या फोर डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, जहां पर हमें ये देखने को मिलता है कि रमन नाम का एक यंग साइन बोर्ड पेंटर जो कि मालगुड़ी के लोगों के लिए वो तरह-तरह के साइन बोर्ड्स तैयार करता है, जैसे कि किसी दुकान के लिए या फिर किसी इंस्टीट्यूशन के लिए या किसी दीवार पर कुछ एडवर्टाइजमेंट के लिए, तो वो तरह-तरह के पेंटिंग्स और साइन बोर्ड्स तैयार करता है। बट फिर कुछ समय के बाद उसे डेजी नाम की एक क्रिश्चियन लड़की से प्यार हो जाता है, या कह ले वो दोनों ही एक दूसरे की तरफ फिजिकली अट्रैक्ट हो जाते हैं। बट डेजी काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न और इंडिपेंडेंट टाइप की लड़की होती है, जिसकी वजह से रमन जब उससे शादी करने की बात करता है तो वो उससे ये कहती है कि शादी के बाद वो घर का कोई भी काम नहीं करेगी और दूसरा ये कि शादी के बाद उसे कोई बच्चे भी नहीं चाहिए। तो जब ये शादी वाली बात रमन की एक बुज़ुर्ग आंट, आंट लक्ष्मी को पता चलता है तो वो बहुत ही ज़्यादा धार्मिक होने की वजह से वो इस शादी के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं होती है, क्योंकि डेजी का कास्ट और उसका जो कल्चरल बैकग्राउंड होता है तो वो उनसे बिल्कुल ही अलग होता है। बट जब रमन उनसे इंसिस्ट करने लगता है इस चीज़ के लिए तो उसकी आंट फिर उससे ये कहती है कि अगर तुम्हें डेजी से शादी करना है तो तुम करो, बट मैं अब यहाँ से सब कुछ छोड़कर मैं बनारस के तीर्थ यात्रा के लिए जाना चाहती हूँ। जिसके बाद फिर रमन की आंट उसे डेजी के साथ अकेला छोड़कर वो बनारस चली जाती हैं एंड लास्टली फिर डेजी भी रमन को अकेला छोड़कर वो भी वहाँ से चली जाती है, क्योंकि उसके लिए उसका काम, उसके फ्यूचर के गोल्स और उसकी आज़ादी ज़्यादा ज़रूरी थी बजाय कि किसी रिलेशनशिप के। तो चलिए अब ये तो हमने समझ लिया इस स्टोरी के एक ओवरऑल कंसेप्ट को, बट इस वीडियो में और आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को इन तीनों मेजर कैरेक्टर्स के बारे में थोड़ा और डिटेल में बता देना चाहता हूँ, ताकि आगे चलकर आप लोगों को बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो और ये novel आप लोगों को अच्छे से समझ में आ जाए। सो नाउ इस स्टोरी का हमारा सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है तो उसका नाम है रमन, जो कि इस स्टोरी का मेन कैरेक्टर या प्रोटागनिस्ट होता है और इस स्टोरी के अंदर वो एक साइन बोर्ड पेंटर होता है जिसने कि अपने कॉलेज को भी कंप्लीट किया होता है। सो देखिए रमन एक्चुअली एक ऑर्फन होता है, यानी उसके माता-पिता की उसके बचपन में ही डेथ हो चुकी होती है, जिसकी वजह से रमन अपनी एक आंट या अपनी एक चाची, लक्ष्मी चाची के साथ वो अपने एंसेस्ट्रल हाउस में रहा करता था और रमन की आंट लक्ष्मी का भी कोई खुद का बच्चा ना होने की वजह से उन्होंने भी रमन को अपने खुद के बच्चे की तरह पाल पोस कर बड़ा किया होता है। बट इस रमन का जो कैरेक्टर है तो वो थोड़ा सा डिफरेंट है, क्योंकि एक तो वो सेक्सुअली काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होता है और दूसरा ये कि वो अपने पुराने ट्रेडिशन को और नए मॉडर्निटी के बीच में फंसा होता है। यानी ना तो वो पूरी तरह से मॉडर्निटी को अपना पाता है और ना ही वो अपने पुराने रीति रिवाजों को और ट्रेडिशंस को छोड़ पाता है। तो वो बस उस हैमबर्गर के बीच में जो आलू होता है ना, जो कि बीच में फंसा होता है, तो इसका कैरेक्टर भी कुछ उसी तरह का है। फिर इस स्टोरी की हमारी दूसरी जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है तो उसका नाम है डेजी, जो कि एक यंग, इंडिपेंडेंट और काफ़ी मॉडर्न टाइप की क्रिश्चियन लड़की होती है, जो कि वैसे तो एक काफ़ी अच्छे खासे फैमिली से बिलोंग करती थी, बट वो बचपन से ही उसका नेचर काफ़ी रेबेलियस टाइप का होता है और जब उसके फैमिली वाले उसके शादी की बात करते हैं तो वो उन्हें मना कर देती है, क्योंकि उसके हिसाब से शादी मतलब बंधन और गुलामी, और उसे गुलामी बिल्कुल भी पसंद नहीं था। इसीलिए फिर बाद में वो फिर अपने फैमिली को छोड़कर वो अकेले रहने लगती है और वो फिर पॉपुलेशन कंट्रोल कैंपेन या फैमिली प्लानिंग कैंपेन के लिए काम करने लगती है, क्योंकि उस समय यानी ईयर 1976 के दौरान इंदिरा गांधी ने पूरे देश में इमरजेंसी लागू कर दिया था और पूरे देश में स्टेरिलाइजेशन कैंपेन या नसबंदी के कैंपेन चलाए जा रहे थे ताकि पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जा सके। तो डेजी भी उन मूवमेंट्स को या उन पॉपुलेशन कंट्रोल कैंपेन्स को ज्वाइन कर लेती है और उसके लिए उसकी फ्रीडम और उसके गोल्स ज़्यादा ज़रूरी होते हैं बजाय कि उसके रमन के साथ रिलेशनशिप के। और अब फाइनली इस स्टोरी की हमारी तीसरी जो इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है तो उनका नाम है आंट लक्ष्मी, जो कि रमन की ही विडो आंट होती हैं या एक विधवा चाची होती हैं। तो देखिए ये आंट लक्ष्मी जो है तो वो असल में एक विधवा औरत होती हैं और उनका कोई खुद का बच्चा ना होने की वजह से वो रमन को ही अपने बच्चे की तरह पाल पोस कर बड़ा करती हैं। और इन सब के अलावा आंट लक्ष्मी एक काफ़ी सीधी सादी सी और धार्मिक किस्म की महिला होती हैं, जो कि अपने लाइफ को एक काफ़ी सिस्टमैटिक तरीके से जिया करती थी, जैसे कि रोज़ शाम को गणेश मंदिर में जाकर देर रात तक भगवान के भजन या कथा सुनना और फिर सारा दिन रमन की देखभाल करना, उसके लिए खाना बनाना, घर को देखना और बाकी सब काम करना। बट इस स्टोरी के लास्ट में जाकर वो फिर रमन को उसके शादी की ज़िद की वजह से वो उसे छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए बनारस चली जाती हैं गंगा घाट के किनारे, ताकि मरते वक्त वो गंगा माँ के पास ही रहे।
तो चलिए अब ये तो हमने डिस्कस कर लिया इस स्टोरी से रिलेटेड काफ़ी डिटेल इन्फॉर्मेशन। तो अब बिना टाइम वेस्ट किए आज का जो हमारा novel है The Painter of Signs, इसे हम लोग शुरू करते हैं। तो इसके फर्स्ट पार्ट की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि रमन नाम का एक college educated sign board painter जो कि स्टोरी का प्रोटैगनिस्ट होता है, तो वो अपनी एक ओल्ड आंट लक्ष्मी के साथ मिलकर वो मालगुड़ी के एलमन स्ट्रीट नाम के एक जगह के सबसे आखिरी घर में रहा करता था। और इसके अलावा वो तरह तरह के लोगों के लिए, जैसे कि मर्चेंट्स या बिजनेसमैन हो गए, लॉयर्स हो गए, डॉक्टर्स हो गए या गवर्नमेंट कोई वर्कर हो गया, तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट लोगों के लिए वो साइन बोर्ड पेंटिंग्स बनाया करता और वो दीवारों पर कैलीग्राफी किया करता। और उसके हिसाब से वो अपने राइवल साइन बोर्ड पेंटर जयराज से वो काफ़ी अच्छे साइन बोर्ड्स बनाया करता है, क्योंकि एक तो उसे कलर कॉम्बिनेशन का नॉलेज काफ़ी अच्छा है और दूसरा वो कि वो मेम्पी माउंटेन्स के सबसे बेस्ट रोजवुड्स को या शीशम के लकड़ियों को इस्तेमाल करता है अपने साइन बोर्ड्स को तैयार करने के लिए। तो अब गाइस इस फर्स्ट पार्ट में हमें यहाँ पर मेनली दो चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, जिसमें से पहला तो ये होता है कि रमन कैसे अपने डिफरेंट कस्टमर्स के साथ वो इंटरेक्ट करता है और उसकी क्या वैल्यू है उसके कस्टमर्स के नज़रों में, और दूसरा ये कि कैसे रमन की मुलाकात होती है डेजी नाम की एक लेडी से, जो कि एक फैमिली प्लानिंग सेंटर में या क्लिनिक में वो एज अ इंचार्ज काम किया करती थी। So now starting with Raman's first customer, Raman का सबसे पहला कस्टमर एक लॉयर होता है जो कि अभी-अभी लॉयर बना होता है और उसे अपने करियर को अच्छे से शुरू करने के लिए उसे अपने ऑफिस के लिए या अपने चेम्बर के लिए उसे थर्सडे के दिन सुबह ठीक 11 बजे से पहले उसे अपने चेम्बर के लिए एक साइन बोर्ड तैयार चाहिए था। तो रमन फिर उसे सीधे-सीधे मना कर देता है कि इतनी जल्दी उससे नहीं हो पाएगा, क्योंकि सिर्फ कलर सूखने में ही एटलीस्ट 5 दिन तो लग जाएंगे। बट फिर भी जब वो लॉयर उसे बार-बार इंसिस्ट करता है तो रमन फिर उससे पूछता है कि आखिर तुम्हें इतनी जल्दी क्यों है। तो वो लॉयर फिर रमन को ये बताता है कि असल में उसके ज्योतिषी या उसके एस्ट्रोलॉजर का ऐसा कहना है कि वो पर्टिकुलर दिन उसके लिए बहुत शुभ है, इसीलिए वो साइन बोर्ड उसे थर्सडे के दिन ही चाहिए। और इतना ही नहीं, वो लॉयर रमन से ये भी कहता है कि उसके एस्ट्रोलॉजर के हिसाब से उसके साइन बोर्ड में जो वर्ड्स लिखे जाएंगे तो वो थोड़े से स्लैंटिंग या थोड़े से लेफ्ट की ओर बेंड होने चाहिए। तो ये सुनकर रमन फिर थोड़ा सा डिसअपॉइंट हो जाता है और वो फिर उसे समझाने लगता है कि तुम कोई ऑयल मर्चेंट या कोई सोप यानी साबुन के व्यापारी नहीं हो, बल्कि तुम एक लॉयर हो और एक लॉयर के साइन बोर्ड में जो वर्ड्स लिखे होते हैं तो वो हमेशा सीधे खड़े रहते हैं। बट वो लॉयर इस बात को समझने के लिए बिल्कुल भी तैयार ही नहीं था, इसीलिए फिर रमन उसको वैसे ही साइन बोर्ड बनाकर थर्सडे को लाकर दे देता है जैसा कि उसने डिमांड किया था।
बट अब जब वो लॉयर उस साइन बोर्ड को अनरैप होने के बाद वो उसे नज़दीक से देखता है तो उसे वो साइन बोर्ड एक छोटे से रीज़न की वजह से पसंद नहीं आता है, क्योंकि रमन ने उसमें स्टको इफेक्ट नाम के एक इफेक्ट को ऐड किया था, यानी सैंड पार्टिकल्स या रेत के कुछ पार्टिकल से चीज़ों में इफेक्ट डालना या आर्ट फॉर्म में इफेक्ट डालना। तो उस लॉयर का ये कहना था कि स्टको इफेक्ट उसके नाम पर किसी डर्ट की तरह या किसी गंदगी की तरह दिखाई दे रहा है, जिससे कि वो अपने करियर की शुरुआत में बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना चाहता। इसीलिए वो फिर रमन को एक दूसरा साइन बोर्ड तैयार करने के लिए कहता है और प्लस वो उसे उसकी पेमेंट भी नहीं देता है। फिर इसके बाद रमन का दूसरा कस्टमर एक बैंगल सेलर या एक चूड़ियाँ बेचने वाला व्यक्ति होता है, जिसने कि रमन को ये ऑर्डर दिया होता है कि वो उसके लिए एक ऐसा साइन बोर्ड तैयार करे जिसमें कि रेड कलर से ये लिखा हो स्ट्रिक्टली कैश। बट अब जब रमन उसके साइन बोर्ड को तैयार करके वो उसे डिलीवर करता है तो तब वो बैंगल सेलर उसे ये कहता है कि वो रेड कलर कुछ ठीक नहीं लग रहा है, तुम इसे ब्लू कलर से चेंज कर दो, और अगर तुम इसे ब्लू कलर से चेंज नहीं कर सकते तो तुम अपने पैसे भूल जाओ। तो अब ये सुनकर रमन फिर उस साइन बोर्ड को लेकर वापस अपने घर की ओर लौटने लगता है। बट तभी फिर रास्ते में उसकी मुलाकात किसी प्रीचर से या किसी पंडित टाइप के व्यक्ति से हो जाती है, जो कि रमन को उसके हाथ में वो साइन बोर्ड पकड़े देखकर वो रमन को इस बात के लिए क्रिटिसाइज करने लगता है कि देखो आज के ज़माने के इस नौजवान युवा को जो कि पैसों के पीछे कितना पागल हुए जा रहा है। जिसके बाद फिर इन दोनों के बीच थोड़ी बहस भी हो जाती है और फाइनली वो प्रीचर या वो पंडित रमन के उस साइन बोर्ड को वो उसे अपने एक पेपर पर लिखे एक सीक्रेट डिवाइन मैसेज के साथ एक्सचेंज कर लेता है, ये कहकर कि ये पेपर पर लिखे डिवाइन मैसेज तुम्हें तुम्हारे सभी तरह के प्रॉब्लम से थोड़ी रिलीफ प्रोवाइड करेगा, तुम्हें थोड़ी राहत दिलाएगा। जिसके बाद रमन फिर अपने घर में वापस आकर वो उस पेपर पर लिखे डिवाइन मैसेज को खोलता है और उसमें ये लिखा होता है दैट दिस विल पास, यानी nothing is permanent and all your problems will pass, all is temporary, so be calm. और ये पढ़कर उसे सचमुच में काफ़ी हल्का महसूस होता है। और अब फाइनली इस फर्स्ट पार्ट के लास्ट में क्या होता है कि एक दिन अचानक से रमन को डेजी नाम की एक यंग लेडी से, जो कि मालगुड़ी में बिल्कुल नई नई से आई होती है और जो कि किसी लोकल फैमिली प्लानिंग क्लिनिक में एज अ इंचार्ज काम किया करती थी, तो उससे रमन को एक काम मिलता है। और वो लेडी ये चाहती थी कि रमन उनके फैमिली प्लानिंग सेंटर के लिए वो कोई अच्छा सा साइन बोर्ड तैयार करे। तो अब रमन को कुछ भी अच्छे से समझ नहीं आता है कि आखिर उसके कस्टमर को कैसा डिज़ाइन चाहिए, आखिर उसके कस्टमर्स को किस तरह का इफेक्ट चाहिए। इसीलिए वो फिर डेजी से इस बारे में इंक्वायरी करने के लिए वो उसके घर चला जाता है। बट अब उसके घर पहुंचने पर वो लेडी उससे ये कहती है कि वो जैसे चाहे वो वैसे अपने हिसाब से डिज़ाइन क्रिएट कर सकता है और वो खुद भी डिसीजन ले सकता है।
तो फाइनली परमिशन मिलने के बाद अगले पाँच दिन तक वो नॉन स्टॉप मेहनत करता रहता है ताकि वो उस लेडी को वो अपने काम से इम्प्रेस कर सके। बट जब वो वहाँ पर छठे दिन पर पहुँचता है अपने साइन बोर्ड को लगभग 90 परसेंट कंप्लीट करके एज अ ट्रायल दिखाने के लिए, तो उस समय वो लेडी काफ़ी ज़्यादा बिजी होती है और वो उससे ये कहती है कि तुम साइन बोर्ड को यहीं पर रख कर तुम आधे घंटे बाद आना। तो उस लेडी के इतने कोल्ड वॉइस में या इतने कोल्ड टोन में बात करने की वजह से रमन फिर मार्केट जाकर वो एक हांगकांग मार्केट वाला कोई डुप्लीकेट सा सनग्लासेस खरीद लेता है ताकि उसे डायरेक्टली उस लेडी से आई कांटेक्ट ना करना पड़े और वो उसे अवॉइड करके वो उसके फीमेल अट्रैक्शन को रोक सके। बट जब रमन वहाँ आधे घंटे बाद दोबारा वापस आता है तो वो लेडी उसके सनग्लासेस को उसके पास से ले लेती है, जिसके बाद फिर रमन उस लेडी डेजी के बारे में वो दिन रात सोचता रहता है और फाइनली जब वो डेजी के उस फैमिली प्लानिंग वाले साइन बोर्ड को पूरी तरह से कंप्लीट करके वो उसे डिलीवर कर देता है, तो तब वो फिर इस बात को सोचकर काफ़ी खुश होता है कि चलो अब उसे डेजी का चेहरा और नहीं देखना पड़ेगा और वो फिर से उसके उन ख्यालों से मुक्त हो जाएगा और फ्री हो जाएगा। तो चलिए अब ये तो हमने डिस्कस कर लिया इस नॉवल के फर्स्ट पार्ट को और अब हम चलते हैं इसके सेकंड पार्ट की ओर। तो इसके सेकंड पार्ट की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि डेजी को वो साइन बोर्ड डिलीवर करने के लगभग दो हफ्तों के बाद एक दिन अचानक से डेजी रमन के घर पहुंचकर वो उसे अपने साथ एक पॉपुलेशन कंट्रोल कैंपेन पर चलने के लिए इनवाइट करती है, जिसमें कि वो रमन को ये इन्फॉर्म करती है कि अगले तीन हफ्तों के लिए वो लोग मालगुड़ी के आसपास कुछ गाँव में और कुछ और कंट्री साइड विलेजेस में वो लोग तीन हफ्तों के लिए एक पॉपुलेशन कंट्रोल कैंपेन पर जा रहे हैं, जिसमें कि अगर रमन चाहे तो वो भी उसके साथ चल सकता है ताकि डेजी के सर्वे के दौरान वो दीवारों पर और कुछ और इंपॉर्टेंट जगहों पर साइंस बना के और अपने कुछ पिक्चर या कैलीग्राफी के थ्रू वो लोगों को पॉपुलेशन कंट्रोल के इंपॉर्टेंट मैसेज को डिलीवर कर सके और इसके लिए उसे अप्रोप्रिएट पेमेंट भी दिए जाएंगे। तो फाइनली फिर रमन इस कैंपेन पर जाने के लिए तैयार हो जाता है, जिसके बाद फिर वो लोग एक गांव से दूसरे गांव नॉन स्टॉप ट्रैवल करते हैं और इस ट्रैवलिंग के दौरान रमन ये ऑब्जर्व करता है कि उसे डेजी की फीलिंग्स की धीरे धीरे करके कदर होने लगी है या वो उसकी केयर करने लगता है। और प्लस वो ये भी ऑब्जर्व करता है कि डेजी एक बहुत ही इंटेंसिवली हार्ड वर्किंग लेडी है, जिससे कि अपने नॉर्मल कंफर्ट्स की भी कोई परवाह नहीं है। उसे जो भी मिलता वो उसे खा लेती, जहाँ पर भी उसे जगह मिलती वो वहीं पर एक छोटे से रोल मैट को बिछाकर वो वहीं पर सो जाया करती। और इस पूरे फैमिली प्लानिंग के कैंपेन के दौरान कुछ लोग तो गलती से वो डेजी को एबॉर्शन करने वाली नर्स भी समझ लेते हैं। तो इस सेकेंड पार्ट में फिर आगे क्या होता है कि एक दिन वो लोग फिर किसी माउंटेन विलेज में विजिट करते हैं ताकि वहाँ पर भी वो लोग पॉपुलेशन कंट्रोल के या फैमिली प्लानिंग के मैसेज के बारे में अवेयरनेस फैला सके या जागरूकता फैला सके।
बट उस पर्टिकुलर विलेज में डेजी की मुलाकात उस विलेज के एक ऐसे पर्टिकुलर पंडित से हो जाती है जो कि डेजी का बिल्कुल काउंटर ओपोनेंट होता है। यानी उस गांव में जिन भी महिलाओं को बच्चे नहीं होते थे तो वो महिलाएं वहाँ के मंदिर में जाकर वो उस पुजारी से या उस पंडित से देवी का आशीर्वाद लेने के लिए जाती या प्रार्थना करने के लिए जाती, जिसकी वजह से जब डेजी वहाँ पर फैमिली प्लानिंग की बात करने के लिए जाती है तो वो पंडित या वो पुजारी उसे इस चीज़ की परमिशन नहीं देते हैं या अनुमति नहीं देते हैं, और ना ही वो रमन को मंदिर के दीवारों पर या वहाँ के आसपास के रीजन में वो उसे बर्थ कंट्रोल स्लोगन पर लिखने के लिए कुछ परमिशन देते हैं, जिसकी वजह से लास्टली फिर उन्हें उस विलेज से मालगुड़ी के लिए वापस लौटना पड़ जाता है। बट अब जब वो लोग मालगुड़ी के लिए बस पकड़ने जाते हैं तो वो बस वहाँ पर काफ़ी देर तक उन्हें दिखाई नहीं देती है, जिसकी वजह से वो लोग फिर एक बुलक कार्ट में या एक बैलगाड़ी में सवार होकर वो लोग ट्रैवल करने लगते हैं। और उस बुलक कार्ट ड्राइवर को ये लगता है कि डेजी और रमन आपस में मैरिड हैं और वो कपल्स हैं। तो अब काफ़ी देर तक उस बुलक कार्ट में ट्रैवल करने के बाद अचानक से उस बैलगाड़ी के बैल को पैर में इंजरी हो जाता है संतुलन बिगड़ जाने की वजह से, जिसके बाद वो बुलक कार्ट ड्राइवर फिर उन्हें वो उन्हें अपने बैलगाड़ी के साथ एक पेड़ के नीचे छोड़कर एक दूसरे गांव चला जाता है कुछ मदद ढूंढने के लिए या एक दूसरे बैल को लाने के लिए। जिसके बाद फिर रात का समय हो जाता है और तब वो दोनों फिर आपस में डिसाइड करते हैं, यानी रमन और डेजी आपस में डिसाइड करते हैं कि रमन उस बुलक कार्ट के नीचे यानी ज़मीन पर सोएगा एक रोल मैट को बिछाकर, और डेजी उस बुलक कार्ट के भीतर यानी उस बैलगाड़ी के अंदर सोएगी। तो अब कुछ समय बीतने के बाद रमन के जो सेक्सुअल थॉट्स थे या कह ले उसके जो हार्मोन्स थे, तो वो उसे इतने ज़्यादा डोमिनेट करने लगते हैं और वो उसके अंदर इतने ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं कि उस वक्त उसके अंदर काफ़ी सारे गलत गलत ख्याल आने लगते हैं और वो उल्टे सीधी बातें सोचने लगता है, जैसे कि उसे डेजी को जाकर अपने दिल की बात बता देनी चाहिए या फिर उसे डेजी के साथ फिजिकल रिलेशन एस्टैब्लिश कर लेना चाहिए या उसे सिड्यूस कर देना चाहिए। तो इस तरह के गलत ख्याल उसके मन में आने लगते हैं और फाइनली जब उससे और ज़्यादा कंट्रोल नहीं होता है उसका लस्ट, उसके डिज़ायर और उसके सेक्सुअल थॉट्स, तो वो फिर उस बुलक कार्ट के नीचे से बाहर निकलकर वो डेजी के पास आ जाता है। बट जब वो उस बुलक कार्ट के अंदर देखता है तो डेजी वहाँ पर नहीं होती है, क्योंकि डेजी को इस सिचुएशन के बारे में उसे पहले ही पता चल जाता है और वो उस बुलक कार्ट के पीछे से निकलकर वो एक इमली के पेड़ पर चढ़ जाती है और रात भर फिर उसे उस इमली के पेड़ के टहनियों पर सोना पड़ता है और उसे वहाँ पर सर्वाइव करना पड़ता है। तो अब सुबह होने पर रमन जब डेजी को देखता है तो उसे फिर अपने आप पर बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस होती है और वो फिर डेजी से माफ़ी मांगता है और प्लस वो उसे ये भी कहता है, थैंक यू मुझे मेरे ही एनिमलिस्टिक नेचर से बचाने के लिए, अच्छा हुआ कि तुम वहाँ से कल रात को चली गई थी।
बट फिर कुछ समय के बाद उन दोनों के बीच फिर से एक बहस हो जाती है और डेजी फिर उस बुलक कार्ट से उतरकर वो उस बुलक कार्ट के ड्राइवर से ये कहती है कि मैं अब यहाँ से अकेले चली जाऊँगी, तुम इस आदमी को जहाँ तुम्हें ले जाना है तुम उसे वहाँ लेकर जा सकते हो। तो रमन फिर किसी तरह से वो डेजी को कन्विंस करके वो उसे बस स्टैंड तक ले जाने के लिए मना लेता है और उस दौरान डेजी रमन को इस बात से भी चेतावनी देती है कि मालगुड़ी पहुँचने पर वो उसकी सारी हँसी निकाल देगी जब वो पुलिस को इस बारे में रिपोर्ट करेगी या कंप्लेन करेगी तो। जिसके बाद बस स्टैंड तक पहुँचने पर वो लोग फिर वापस मालगुड़ी लौट आते हैं और डेजी फिर बिना एक शब्द कहे वो साइलेंटली वहाँ से चली जाती है। तो चलिए अब ये तो हमने डिस्कस कर लिया इस स्टोरी के सेकंड पार्ट को और अब हम चलते हैं इसके थर्ड पार्ट की ओर। तो इसके थर्ड पार्ट की शुरुआत कुछ इस तरह से होती है कि उस फैमिली प्लानिंग कैंपेन के ट्रिप से लौटने के कई हफ्तों बाद तक रमन इस बात को दिन रात सोच सोच कर परेशान होता रहता है कि कहीं पुलिस आकर वो उसे अरेस्ट ना कर ले, कहीं डेजी ने जाकर इस बारे में पुलिस को कंप्लेन ना कर दिया हो। और इसके अलावा वो अपने दोस्तों से और अपने बाकी के आस पड़ोस के लोगों से भी जा जाकर ये पूछताछ करने लगता है कि क्या उन लोगों ने उसके और डेजी के बारे में कुछ गॉसिप या कोई बातचीत सुनी है। तो उन लोगों को इस बारे में कोई आइडिया नहीं होता है और कोई भी इस बारे में कुछ जानता नहीं था। इसलिए फाइनली फिर लास्ट में फ्रस्ट्रेट होकर वो खुद ही पुलिस स्टेशन चला जाता है और वहाँ जाकर वो पुलिस वालों से ये पूछने लगता है कि क्या वो उसे ढूंढ रहे थे। तो पुलिस इंस्पेक्टर भी उससे ये कहते हैं कि हाँ, कई दिनों से वो उससे मिलने के बारे में तो सोच रहे थे और वो उसे ढूंढ रहे थे, बट वो एग्जैक्टली उसे ये एक्सप्लेन नहीं करते हैं कि वो आखिर उसे क्यों ढूंढ रहे थे। इसीलिए फिर रमन भी उस पुलिस स्टेशन से निकलकर वो वापस अपने घर की ओर लौटने लगता है और जब कोई भी पुलिस वाला उसे पीछे से नहीं रोकता है तो तब जाकर रमन इस बात को लेकर बिल्कुल कंफर्म हो जाता है कि डेजी ने उसकी कंप्लेन पुलिस में नहीं की है और वो फिर से अपनी लाइफ को वो नॉर्मल तरीके से जीने लगता है। बट अब कुछ हफ्तों के बाद एक दिन जब रमन एज यूजुअल वो अपने बैकयार्ड में काम कर रहा होता है तो तभी डेजी फिर से उसके घर में वापस आती है। बट इस बार डेजी कोई ऑफिशियल काम के सिलसिले में वहाँ पर नहीं आती है, बल्कि इस बार जब डेजी दोबारा से रमन के घर आती है तो वो फिर रमन से वो अपने पास्ट लाइफ की स्टोरी बताने लगती है और वो उसे अपनी स्टोरी सुनाने लगती है जो कि वो किसी के साथ भी शेयर नहीं करती थी। और वो फिर रमन को ये बताती है कि कैसे वो बचपन से ही एक ओवर क्राउडेड फैमिली में पली बड़ी है, जिसकी वजह से जब वो थोड़ी बड़ी हुई और उसके परिवार में उसके शादी को लेकर बात चली तो वो फिर अपने फैमिली वालों के व्यूज़ को रिजेक्ट करके वो उनसे अलग हो गई और तब से ही फिर वो अपनी मर्ज़ी के हिसाब से वो अपनी लाइफ को जी रही है।
बट अब इतना सब कुछ बताते बताते काफ़ी ज़्यादा समय बीत जाता है, जिसकी वजह से डेजी को फिर अपना कन्वर्सेशन बीच में ही रोकना पड़ता है और उसके बाद से फिर उन दोनों की लव स्टोरी शुरू हो जाती है और वो दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगते हैं, या कह ले वो दोनों एक दूसरे की तरफ फिजिकली अट्रैक्ट हो जाते हैं। तो चलिए इस तरह से हमने इसके थर्ड पार्ट को भी ख़त्म कर दिया और अब फाइनली हम चलते हैं इसके फोर्थ पार्ट की ओर या इसके फाइनल पार्ट की ओर। तो अब इसके फाइनल सेक्शन में रमन डेजी से शादी करने का डिसीजन लेता है और जब रमन की आंट यानी आंट लक्ष्मी को इस बारे में पता चलता है कि रमन घर में एक क्रिश्चियन बहू लेकर आना चाहता है जिसका कि कास्ट, कल्चरल बैकग्राउंड और आइडियाज़ उनके आइडियाज़ से और उनके ट्रेडिशनल वैल्यू से बिल्कुल ही अलग हैं, तो फाइनली आंट लक्ष्मी फिर ये डिसाइड करती हैं कि वो अब अपनी ज़िंदगी के आखिरी कुछ साल वो बनारस में जाकर वो गंगा घाट के किनारे बिताना चाहती हैं और वो अपने भगवान की भक्ति करना चाहती हैं। तो फिर रमन पहले तो वो उन्हें रोकने की कोशिश करता है, बट फिर डेजी के समझाने पर वो फिर उन्हें शांति से जाने देता है और वो फिर कोई और ऑब्जेक्शन नहीं करता है। और इतना ही नहीं, वो उनके पिलग्रिमेज के लिए या उनके तीर्थ यात्रा के लिए वो उन्हें अपने जमा किए हुए कुछ पैसे भी ला कर देता है और प्लस वो उनके लिए कुछ और सुविधाओं का भी इंतज़ाम करता है। और फाइनली जब उसकी आंट आंट लक्ष्मी वहाँ से चली जाती हैं तो तब जाकर रमन को ये रियलाइज़ होता है या ये एहसास होता है कि कैसे उसकी आंट ने उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी रमन के वेलफेयर के लिए और उसके भविष्य को बनाने के लिए उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी लगा डाली। तो फाइनली इस नॉवल के लास्ट में क्या होता है कि डेजी रमन से शादी करने से पहले वो उसके सामने कुछ शर्तें या कुछ कंडीशंस रखती है, जैसे कि शादी के बाद वो अपने सरनेम को या अपने टाइटल को वो चेंज नहीं करेगी। फिर दूसरा कंडीशन ये कि शादी के बाद भी वो अपने पूरी आज़ादी से रहना चाहती है और एक इंडिपेंडेंट वुमेन की तरह रहना चाहती है, जिसका कि अपना खुद का भी एक पर्सनल लाइफ हो। फिर तीसरा कंडीशन ये कि शादी के बाद भी उसे कोई बच्चे नहीं चाहिए और ना ही वो घर के कोई काम करेगी और सारा काम खुद रमन को ही संभालना पड़ेगा। तो ये सब सुनकर रमन फिर ये सोचने लगता है कि आखिर उसका मैरिड लाइफ आगे फ्यूचर में कैसा होगा, बट फिर भी उसके डेजी के प्रति इमोशनल और फिजिकल पुल की वजह से वो इन सभी कंडीशंस को एक्सेप्ट कर लेता है और वो फिर ये डिसाइड करता है कि वो लोग गंधर्व स्टाइल से शादी करेंगे, यानी वो लोग एक ऐसे तरीके से शादी करेंगे जिसमें कि बहुत ही कम रिचुअल्स परफॉर्म किए जाते हैं और जिसमें कि बिल्कुल भी झमेला नहीं होता है। और अब फाइनली जब रमन डेजी से ये पूछता है कि वो उसके घर में शिफ्ट कब हो रही है, तो डेजी उससे कहती है दस दिन के बाद। बट अब नौवें दिन पर जाकर जब रमन डेजी के ऑफिस पहुंचता है और वो उससे उसके सामान को शिफ्ट करने की बात कहता है, तो तब जाकर डेजी फिर रमन से ये कहती है कि वो अब इस रिलेशनशिप में और नहीं रह सकती, क्योंकि उसके हिसाब से अगर वो इस शादी को कर लेती है तो उसे अपने फ्रीडम को कहीं ना कहीं सेक्रीफाइस ज़रूर करना पड़ेगा और वो ये नहीं चाहती है कि उसे किसी भी कारण से उसे अपना फ्रीडम सेक्रीफाइस करना पड़े। और इतना ही नहीं, वो रमन से ये भी कहती है कि अब अगले तीन सालों के लिए उसे पूरे इंडिया में घूम घूम कर उसे लोगों को पॉपुलेशन कंट्रोल के बारे में और फैमिली प्लानिंग के बारे में अवेयर करना है, उन्हें जागरूक करना है और उसके लिए उसके गोल किसी भी रिलेशनशिप से ज़्यादा ज़रूरी है। तो अब ये सब सुनकर रमन एकदम से कंफ्यूज और शॉक हो जाता है, बट फिर भी वो डेजी से ये कहता है कि उसके घर के दरवाजे हमेशा उसके लिए खुले रहेंगे और वो जब भी वापस आना चाहे वो उसके लाइफ में वापस आ सकती है। तो इस तरह से फाइनली ये नॉवल ख़त्म होता है एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें इसे अपने दोस्तों के साथ and thank you for watching.